तो आज हम लोग फिर आ चुके हैं धमाकेदार वीडियो के साथ। धमाकेदार कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन कह इसलिए रहा हूँ क्योंकि आज ही हम लोग सातवीं जमात के जो भी ग्रामर पोर्शन हैं, मज़ामीन हो गया, ख़त नवीसी हो गया, दरख्वास्त हो गया और इस्म हो गया, हर्फ हो गया, फ़ेल हो गया, इन सारे ग्रामर पोर्शन को आज हम लोग एक ही वीडियो में, सॉरी एक ही वीडियो में नहीं, आज हम लोग आपको एक प्लेलिस्ट बनाकर दे देंगे। आप उस प्लेलिस्ट पर क्लिक कर कर line wise part wise videos देखिए और अपने सातवीं जमात के ग्रामर पोर्शन को कंप्लीट कीजिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं। आज आपको प्लेलिस्ट सातवीं जमात के urdu qawaid का प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा। सबसे पहले सातवीं जमात में जो ग्रामर पोर्शन शुरू होता है तो वो लफ्ज़ से शुरू होता है। यानी लफ्ज़ क्या होता है, तो देखो लफ्ज़ होता है आदमी की ज़बान से निकलने वाली आवाज़। यानी अभी मैं जो कुछ भी बोल रहा हूँ उसे आप लफ्ज़ कहेंगे, क्योंकि मेरे मुंह से जो भी बात, जब भी किसी वक्त कोई भी बात अगर मेरी ज़ुबान से निकल रही है, डैट इज़ लफ्ज़, यानी उसको हम लोग लफ्ज़ कहेंगे। अब देखो लफ्ज़ दो प्रकार के हो सकते हैं, यानी लफ्ज़ की जो किस्में हैं वो दो हो सकती हैं। पहला एक क्या है, कलीमा, और दूसरा है मुहमल। अब बात आती है कि ये कलीमा क्या होता है और मुहमल क्या होता है। तो देखो मसलन एक मतलब एग्जाम्पल के तौर पर ये कहा जा रहा है, मसलन कहते हैं एग्जाम्पल, इंग्लिश में आप कह सकते हैं इसको। तो मसलन मुंह से ये लफ्ज़ निकलने पानी वानी, यानी आप किसी को कहते हैं कि पानी वानी पी लिए, तो पानी तो ठीक है, इससे एक मतलब निकलता है, लेकिन वानी इसका कोई मीनिंग नहीं है। आपने कहा किसी को आपने पानी वानी पी लिया, खाना वाना खा लिया, तो खाना से तो कोई मीनिंग निकल रहा है कि हाँ मतलब खाना, लेकिन वाना से कोई मीनिंग नहीं निकल रहा है। तो वाना जो है ये मुहमल कहलाएगा और खाना जिससे मीनिंग निकल रहा है वो कलीमा कहलाएगा। जैसे हम लोग एक और एग्जांपल देखें, किताब व ताब, यानी किताब वताब ले लिए, हम लोग बोलते हैं ना किताब वताब ले लिए पढ़ने के लिए, तो ये किताब से तो मीनिंग निकल रहा है लेकिन वताब से नहीं निकल रहा है, तो वताब जो है ये मुहमल होगा और किताब जो है ये कलीमा होगा। इनमें दो तरह के अल्फाज हैं, एक बा माना, यानी किताब जो है उसका कुछ ना कुछ मीनिंग है, उन्हें हम कलीमा कहते हैं, यानी जिसका कोई ना कोई मीनिंग निकलता हो जिस वर्ड का, उसको कलीमा कहेंगे। और मसलन एग्जाम्पल के तौर पर हमारा पानी है, किताब है, इससे कोई मीनिंग निकल रहा है। दूसरे बेमाना अल्फाज हैं जैसे वानी और ताब, उन्हें मुहमल कहा जाता है, यानी उनका कोई मीनिंग ही नहीं है तो उन्हें हम मुहमल कहेंगे। तो हमने आज क्या सीखा? लफ्ज़ के बारे में सीखा। लफ्ज़ किसे कहते हैं? जो आदमी के ज़बान से निकलती है उसे लफ्ज़ कहते हैं, कोई भी आवाज़ निकल जाए। और एग्ज़ाम्पल हमने क्या लिया, सॉरी, इसके दो किस्में बताई गई, कलिमा मुहमल। कलिमा किसको कहते हैं? जिसको कोई माना हो। मुहमल उसको कहेंगे जिसका कोई मीनिंग ना हो। जैसे किताब, तो इससे एक मीनिंग निकल के आ रहा है, लेकिन हम लोग किताब के साथ भी कह देते हैं किताब उताब ले लिए, तो वताब जो है उसका कोई मीनिंग नहीं है, तो उसे हम मुहमल कहेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही बच्चों, ताकि आप लोग बोर ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिए। सब्सक्राइब मैं नहीं कहूँगा क्योंकि वो आप पर डिपेंड करता है, लेकिन शेयर के लिए मैं ज़रूर कहूँगा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि पूरे हिंदुस्तान के बच्चे और पूरे वर्ल्ड के बच्चे अच्छे तरीके से इसको ग्रामर को सीखें और हर एक एग्जाम्पल क्लियर करें। शुक्रिया।